भारतीय cricket प्रशंसकों के दिलों पर राज करने वाला एक खिलाड़ी। जी हां, हम बात करेंगे यहाँ पे Sanju Samson की। देखिए, संजू को लेकर लगातार कयास जरूर लगाए जा रहे थे। जब से Ireland के खिलाफ स्क्वाड का अनाउंसमेंट हुआ, हार्दिक पांड्या की कप्तानी में स्क्वाड जरूर बना, स्क्वाड के हिस्से में Sanju Samson का भी नाम आया था, लेकिन पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में Ireland के खिलाफ जो है संजू को मौका नहीं मिला था, जिसके बाद से लगातार कयास जो है वो ये लगाए जा रहे थे कि क्या संजू को सिर्फ स्क्वाड में नाम शामिल किया गया, क्या संजू को Ireland के खिलाफ खेलने का मौका नहीं मिलेगा। लेकिन इन सब चीजों पर पूर्ण विराम लग चुका है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अभिषेक और आप देख रहे हैं Sports Fact. बात इसलिए Sanju Samson की हम कर रहे हैं क्योंकि संजू को जब से स्क्वाड में नाम शामिल किया गया था Ireland के खिलाफ, तब से लगातार ये कयास लगाए जा रहे थे कि Sanju Samson जो है वो आईपीएल के बाद एक बार फिर टी ट्वेंटी मुकाबले में अपने बल्लेबाजी का जौहर दिखाते हुए नजर आएंगे। लेकिन कहते हैं ना कि जो आ, कप्तान थे, यानी हार्दिक पांड्या, जो स्क्वाड में कप्तान के तौर पे जिनका नाम सामने आया, उनको लगातार लेकर फिर ये चर्चा होने लगी क्या हार्दिक पांड्या संजू को मौका देंगे, और कुछ ना कुछ लगातार एक कयास जरूर लगाया जाता है कि संजू को लेकर बहुत पहले बहुत पहले यानी आईपीएल के पहले Rohit Sharma ने भी कहा था कि Sanju Samson वो खिलाड़ी हैं और उनके अंदर वो काबिलियत है कि हम उनको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप तक लेकर जाना चाहेंगे साथ में। और ऐसे में स्क्वाड में शामिल होना और स्क्वाड में शामिल होकर प्लेइंग इलेवन में मौका ना पाना, ये कहीं ना कहीं संजू के फैंस को जो है वो लगातार रास नहीं आ रही थी और इसको लेकर लगातार ये अटकलें लगाई जा रही थी कि पहले मुकाबले में ना सही लेकिन दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में Sanju Samson को प्लेइंग इलेवन में मौका मिलेगा। और हुआ भी कुछ ऐसा ही। संजू को लेकर जो अब अपडेट आई है, Sanju Samson प्लेइंग इलेवन में भारतीय टीम के प्लेइंग इलेवन में शामिल हो चुके हैं और Ireland के खिलाफ दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में ओपनिंग करने जो है वो संजू को ओपनिंग करने का मौका मिला ईशान किशन के साथ। तो इस तरीके से बात करें अगर Sanju Samson की पारी की, तो जिस तरीके से ओपनिंग करने संजू उतरे, उसी के साथ इकतीस गेंदों में अर्धशतक जड़ा और साथ ही साथ आठ चौके, एक छक्के और एक सौ इकसठ के स्ट्राइक रेट से जिस तरीके से ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की है संजू ने, जिस तरीके से मौके की नजाकत को पहचाना है, क्योंकि फैंस लगातार ये डिमांड कर रहे थे कि अगर आपने स्क्वाड में मौका दिया है तो संजू को प्लेइंग इलेवन में मौका दे, और उस मौके की नजाकत को बखूबी कह सकते हैं कि संजू ने इस्तेमाल में लाया है। और इस तरीके से जिस तरीके से कप्तान Rohit Sharma ने जिक्र किया था, एक बार फिर से आपके लिए दोहरा देता हूं कि संजू जो है वो उनके यानी भारतीय टीम के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप तक के लिए साथ रहने की जो कवायद चल रही थी Rohit Sharma की तरफ से, उसमें कहीं ना कहीं लगातार एक और कह सकते हैं कि पॉजिटिव साइन यहां पे दिखाई दे रहा है। जिस तरीके से संजू ने ये अर्धशतकीय पारी Ireland के खिलाफ दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में लगाया है और अब तक का, का जो ये स्कोर रहा है संजू का, ये उनके करियर का सर्वाधिक और बेस्ट स्कोर के तौर पे टी ट्वेंटी के रूप में अगर देखा जाए तो रहा है। आपको संजू के बल्लेबाजियों को लेकर क्या कुछ कहना है प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा और साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।